Hello everyone, welcome back to our channel Study Isle. तो आज हम लोग देखेंगे फंक्शन का पार्ट थ्री, ठीक है। जितने लोग फॉलो कर रहे हैं उनको पता होगा दो पार्ट्स ऑलरेडी अपलोडेड है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन से लेकर टेन तक class eleventh MCQs R D Sharma book, ठीक है। तो उसके सोल्यूशन मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ, part by part, question by question, आपको सारे सोल्यूशन, सारे क्वेश्चन का सोल्यूशन यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है, जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है उसका, ठीक है। तो फंक्शन चैप्टर मैंने पहले पार्ट, सेकंड पार्ट मैंने पहले भी समझाया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नॉट सिर्फ मार्क्स स्कोर करने के लिए, लेकिन हाँ अगर इस फंक्शन का कॉन्सेप्ट क्लियर रखते हो तो बहुत सारे चैप्टर्स में इसका कॉन्सेप्ट यूज़ होगा, जो कि आपको वहाँ पर समझ में आ जाएगा क्या हो रहा है, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ में आओगे अगेन फंक्शन आएगा, तो अगर class 11th में अच्छे से करते हो तो क्लास ट्वेल्थ में आपका टाइम बचेगा, तो फिर अगेन आपको class 11th रिवाइज करना पड़ेगा, फिर क्लास ट्वेल्थ पढ़ो तो टाइम वेस्ट होगा, ओके। तो फंक्शन काफ़ी वास्ट टॉपिक भी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, डिफ़िकल्ट भी है आप बोल सकते हो, और इम्पॉर्टेंट है तो आपको करना है तो करना है, आप स्किप नहीं कर सकते, ओके। तो question number one to ten already दो पार्ट्स में अपलोडेड है, अगेन आज हम पांच क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो फंक्शन में थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि बहुत सारा क्वेश्चन है इसमें एमसीक्यूज़ में, और क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी भी है, तो एक पार्ट में हम पाँच से छः क्वेश्चन ही करेंगे, ठीक है। एंड प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सपोर्ट करना, ओके। चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का जो क्वेश्चन नंबर है हमारा नेक्स्ट 11th, ठीक है। कहीं कोई डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आप, ठीक है। दिख रहा होगा सबको। चलो क्वेश्चन नंबर 11th में आते हैं। तो यहाँ 11th में क्या बोला जा रहा है हमारे पास कि एफ ऑफ एक्स गिवन है, f of x is equal to log one plus x upon one minus x. हमसे पूछा गया है f of two x upon one plus x square की वैल्यू क्या होगी। तो जहाँ जहाँ x है वहाँ पर आप चेंज करोगे उस x को two x plus one upon x square से, और कुछ नहीं करना है। तो एफ एक्स में जहाँ जहाँ x है log one plus x, x के प्लेस पे आ जाएगा two x upon one plus x square upon one plus, नीचे क्या है x square, sorry one minus x, तो वन प्लस एक्स, तो x के प्लेस पे ये आ गया वन माइनस एक्स, मतलब अब यहाँ पे भी x को रिप्लेस करोगे आप तो वन माइनस एक्स के प्लेस पे आएगा two x upon one plus x square, ठीक है। सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा लॉग, ऊपर एलसीएम लेंगे, एलसीएम आएगा one plus x square multiplied by one. मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ, ठीक है, class 11 के स्टूडेंट हो आप लोग, तो एक एक स्टेप कैलकुलेशन का दिखाना पॉसिबल नहीं है। और ये आएगा टू एक्स।
और नीचे आ जाएगा one plus x square LCM लेने के बाद। अगर नीचे एलसीएम लोगे again one plus x square LCM आएगा, मल्टीप्लाइड बाय वन तो बनेगा one plus x square minus two x upon में वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये बनेगा, ठीक है। One plus x square cancel out, तो ये आपका बन जाएगा लॉग, ठीक है, ऊपर बनेगा one plus x square plus two x. देखो अब one plus x square plus two x ये a square plus b square plus two a b का फॉर्म है, तो इसको हम वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और नीचे ए माइनस बी का फॉर्म दिखेगा, देखो माइनस टू एक्स है तो इसको हम वन माइनस का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका नेक्स्ट क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा लॉग, इसको हम कंबाइन कर सकते हैं one plus x upon one minus x का होल स्क्वायर। अब लॉग की प्रॉपर्टी होती है, अगेन आपको लॉग की प्रॉपर्टी देखो चैप्टर थ्री कर रहे हो ना फंक्शन, ठीक है, तो अगेन आपको लॉग की प्रॉपर्टी याद होनी चाहिए, आपको ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूलेज याद होने चाहिए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन में ट्रिगो के फॉर्मूलेज भी यूज़ हो रहे हैं, आपने देखा होगा, ठीक है। लॉग में क्या होता है, जैसे अब मैंने पहले भी कहा है लॉग एक्स स्क्वायर है, तो इस वाले पावर को आप सामने ला के टू लॉग एक्स लिख सकते हो, ये काम कर सकते हो। तो ये टू आगे आ जाएगा तो ये हो जाएगा two log one plus x upon one minus x, तो ये क्या हो जाएगा two one plus x log one plus x upon one plus one minus x. क्या दिख रहा है आपको, ये देखो ये एफ ऑफ एक्स के इक्वल है, twice of f of x हो जाएगा। तो twice of f of x मतलब ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, कुछ नहीं किया है, बस उस आपको पहले फर्स्ट में टू एक्स की प्लेस पे two x upon one plus x square remove put करना है और क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करना है बस। ओके, तो यहाँ तक क्लियर होगा। चलते क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की अगर बात करें, ऑलरेडी हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पहले भी किया है, ठीक है, जहाँ पे एक पहले भी दो बार हम कर चुके हैं, पहले भी दो बार कर चुके हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो अगेन मैं पूरा नहीं करूँगा, आंसर आपका जीरो होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। अगर आपने फर्स्ट और सेकंड पार्ट को फॉलो नहीं किया है तो फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट देखो, समझ में आ जाएगा आपको। ओके, तो अगर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें, ठीक है, अगर आपके पास बुक हो, ठीक है, तो देखो मैं इसे मैं दिखा भी देता हूँ, ये हमने यहाँ पे किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की अगर बात करते हैं, ठीक है, तो मैं दिखाता हूँ आपको ये क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, तो फाइव में सेम चीज़ था, यहाँ पे f of x into f of y आ गया था, minus half f of x upon y plus f of x into y. तो यहाँ पे कुछ नहीं है, वाई की जगह फोर आ गया है बस, ठीक है, वाई की जगह फोर आ गया है, तो हमने ऑलरेडी इसको कर रखा है, ठीक है, बस y की जगह फोर आ गया है और आपको कुछ नहीं करना है। तो अगर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें, ठीक है, बस y की जगह फोर आ गया है, y की जगह फोर आ गया है, ठीक है, y की जगह फोर आ गया है, ठीक है, बस इसी चीज़ को आपको यूज़ करना है। तो एग्जैक्टली क्वेश्चन नंबर फाइव जो आपने किया है, ठीक है, जो आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव की एक सेकंड वेट।
ठीक है, तो एग्जैक्टली क्वेश्चन नंबर फाइव ही है आपका, बस वहाँ पे यहाँ पे एफ ऑफ वाई है, यहाँ पे एफ ऑफ फोर है, तो जहाँ जहाँ वाई है वहाँ पे फोर पुट कर देना, सिंप्लीफाई करना, ज़ीरो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगेन देखना फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट, एक दो क्वेश्चन ऐसा एग्जैक्टली सेम पहले आ चुका है, बस यहाँ पे बस वैल्यू चेंज हुई है। एक जगह log cos log x given था, f x square f y square है, एक जगह f x into f y है और यहाँ पे f x into f four है। तो एक जगह एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है, एक जगह एक्स और वाई है और यहाँ पे एक्स और फोर है, बस। ठीक है, हम चलेंगे आगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। थर्टीन देखो, ठीक है, थर्टीन में देखो अगर क्वेश्चन दिखा मैं बताता हूँ, यहाँ पे आपको एफ ऑफ एक्स गिवन है ये, और यहाँ पूछा गया f of x plus y और f of x minus y ये किसके इक्वल होगा। ठीक है, ये पूछा गया आपसे। तो अगेन पहले तो f of x plus y और एक्स माइनस वाई आप पहले निकालोगे, ठीक है, निकाल के के बाद ही आप कंपेयर कर सकते हो किसके इक्वल होगा किसके इक्वल नहीं होगा। तो f of x plus y का मतलब ये हो गया, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पे आप एक्स प्लस वाई पुट करोगे, plus two minus x plus y upon two. और f of x minus y का मतलब हो गया जहाँ जहाँ वाई है, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पे एक्स माइनस वाई पुट करोगे, x minus y plus two minus x minus y by two. Next है इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, ठीक है, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन मतलब f of x plus y and f of x minus y का मल्टीप्लिकेशन, यानी कि टू की power x plus y plus two की power minus x plus y upon two multiplied by two की power x minus y plus two की power minus x minus y upon two. Multiply करोगे तो अगेन एक बाइनोमियल को बाइनोमियल से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये two into two one by four तो बाहर ले लो, वन बाई फोर बाहर आ जाएगा, two x y two x minus y, फिर two x plus y multiplied by plus two minus x minus y, मतलब ये तो ये आ जाएगा plus two x plus y multiplied by two की पावर, मैं यहाँ ब्रैकेट खोलता हूँ, माइनस एक्स प्लस वाई, ये हो जाएगा minus x plus y plus, अब ये मल्टीप्लाई होगा इससे तो ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा minus x minus y multiply by two की पावर एक्स माइनस वाई।
फिर ये टर्म मल्टीप्लाई होगा इससे, ठीक है, तो टू की power minus x minus y into two की power minus x plus y, ये आ जाएगा। मतलब कुछ नहीं है, बस मल्टीप्लाई किया है, दो टर्म यहाँ दो टर्म यहाँ मल्टीप्लाई किया है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, बेस सेम है तो पावर ऐड होता है, तो वन बाय फोर, बेस सेम है तो पावर ऐड, पावर जब ऐड करोगे एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई को जब इनको ऐड करोगे तो ये क्या आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा, ठीक है। आप लोग एक स्टेप बाय स्टेप करना, मेरे पास थोड़ी सी स्पेस कम है, टाइम थोड़ा सा बचाना होता है तो मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ। ये आ जाएगा, यहाँ पे x प्लस वाई और माइनस एक्स प्लस वाई, तो ये टू की पावर टू वाई आ जाएगा। जब इन दोनों का जब ऐड करोगे तो माइनस एक्स माइनस वाई और एक्स माइनस वाई, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस टू की पावर एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू वाई, और यहाँ पे वाई कैंसिल आउट, ये आ जाएगा टू की पावर माइनस टू एक्स, ये आ जाएगा। ओके, तो अगेन ये वन बाय फोर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये चीज़, इस पे फोकस करो, ठीक है, टू एक्स प्लस टू की पावर माइनस एक्स, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, एक्स वाई टर्म को एक साथ कर लेते हैं, ये और ये two y plus two of minus two y, ये काम। ओके, अब हमें बताना था ये जो किसके फॉर्म में होगा, f of two x two y two x two y two x two y, सब जगह टू एक्स टू वाई का फॉर्म है, ठीक है। जब हम सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है, तो मान लो अगर इसके इसको हम एक मान के इसके नीचे हम टू लगाते हैं और इसके नीचे भी हम टू से डिवाइड करते हैं, ठीक है। कहने का मतलब हम टू से डिवाइड करें तो टू से मल्टीप्लाई भी करेंगे इक्वेशन को, टू से मल्टीप्लाई भी करेंगे। तो टू से जब मल्टीप्लाई करोगे, यहाँ टू मल्टीप्लाई होगा, यहाँ टू मल्टीप्लाई होगा, तो टू कॉमन लेकर उसको हम टू हमने यहाँ लगा लिया, टू हमने यहाँ लगा लिया, ठीक है। अब देखो ये क्या लिखा हुआ है, अगर यहाँ पे इसमें x को रिप्लेस कर दो टू एक्स से, मतलब यहाँ पे x को रिप्लेस कर दो टू एक्स से, तो क्या बनेगा, f of two x plus f of minus two x by two, ये तो वन बाई टू आ गया। और ये आपको क्या दिख रहा है, f of two x plus f of two y दिख रहा है, तो half f of two x plus f of twice of y. तो कहने का मतलब है ऑप्शन ए जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। उम्मीद है समझ में आया होगा, ठीक है। नहीं आया होगा वीडियो को दोबारा फिर से देखो, समझ में आ जाएगा। कुछ नहीं किया, बस हमने रिप्लेस किया है वैल्यू को और बस सिंप्लीफाई किया है, ठीक है। रिप्लेस करके वैल्यू को सिंप्लीफाई किया है, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। देखो मैं फिर से एक बार थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रहा हूँ क्योंकि कैलकुलेशन ने कुछ नहीं किया, पहले हमने तो यहाँ पे x प्लस वाई और x माइनस वाई से x को रिप्लेस किया, सिंप्लीफाई किया, मल्टीप्लाई करके यहाँ टू एक्स बना, तो x के टर्म्स को एक साथ ले लिया इन दोनों को, ठीक है। क्योंकि यहाँ नीचे टू था तो हमने नीचे टू लगा दिया और नीचे टू लगा दिया। अब बैलेंस करने के लिए टू से मल्टीप्लाई भी करते हैं, तो ये टर्म टू से मल्टीप्लाई होता नो डाउट, ये जो टर्म है आपका ये ये पूरा टर्म टू से मल्टीप्लाई होता और ये टर्म भी टू से मल्टीप्लाई होता, तो इसी टू को तो हमने बाहर कॉमन यहाँ लिख लिया, कॉमन लेके नेक्स्ट स्टेप, जो नेक्स्ट स्टेप होता है मैंने एक ही स्टेप में किया है, तो टू बाई फोर हो गया वन बाई टू, और इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पे x की प्लेस पे टू एक्स आ गया, सही तो है, x की प्लेस पे टू एक्स आ गया तो एफ ऑफ टू एक्स, और यहाँ पे x की प्लेस पे ट्वाइस ऑफ वाई आ गया तो f of twice of y. Clear है? तो मुझे समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। फोर्टीन देखो, हाँ ये थोड़ा सा आपको नया कॉन्सेप्ट मिलेगा आपको यहाँ पे, ठीक है। तो twice of f of x देखना इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, is equal to x square, और हमसे एफ ऑफ टू पूछा गया है। तो एफ ऑफ टू निकालने के लिए हमें पहले तो एफ ऑफ एक्स तो मालूम चले, तब तो हम एफ ऑफ टू निकालेंगे। तो इस सब के क्वेश्चन में क्या करते हैं, पहले हमने ये हमारा मान लिया फर्स्ट इक्वेशन है ये, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एक्स को रिप्लेस करते हैं, एक्स को रिप्लेस कर रहे हैं वन बाय एक्स से, तो ये क्या हो जाएगा, twice of f of one by x minus three, ये हो जाएगा थ्री ऑफ एक्स को रिप्लेस करोगे वन बाय एक्स से, देखो ये वन बाय एक्स लिखा हुआ है और एक्स को रिप्लेस करोगे वन बाय एक्स से तो एक्स ऊपर जाएगा, तो ये बन जाएगा ये, यहाँ पे आ जाएगा वन बाय एक्स का स्क्वायर। अब दो इक्वेशन दो अननोन, देखो एफ ऑफ एक्स को मान लो ये तुम्हारा पी है और f of one by x को मान लो ये क्यू है, तुम्हें पी और क्यू निकालना है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें एफ ऑफ एक्स निकालना है, तो एफ ऑफ एक्स निकालने के लिए हम f of one upon x को यहाँ से एलिमिनेट करेंगे, f of one upon x को यहाँ से एलिमिनेट करेंगे, तो इनका again linear equation two variable का कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे। तो हम फर्स्ट इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देते हैं टू से एंड सेकेंड इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देते हैं थ्री से, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका फर्स्ट इक्वेशन बनेगा four f of x minus six f of one by x is equal to two x square, और दूसरा इक्वेशन बनेगा थ्री से जब मल्टीप्लाई करेंगे, देखो पहले मैं एफ ऑफ एक्स को पहले लिख रहा हूँ, ये minus nine f of x बनेगा, class 11th में इतना समझ में आ जाएगा, और थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये बनेगा six f of one by x और ये बनेगा थ्री बाय एक्स स्क्वायर।
ओके, इन दोनों को हमने ऐड किया तो ये तो कैंसिल आउट, तो फोर माइनस नाइन तो minus five f of x, ये बना two x square plus three upon x square. तो एफ ऑफ एक्स आ गया हमारे पास minus one by five two x square plus three by x square. और हमसे पूछा गया था एफ ऑफ टू, तो एफ की प्लेस पे टू पुट करो, ठीक है, एफ की प्लेस पे हम टू पुट करेंगे तो ये आ जाएगा तुम्हारे पास minus one by five, two का स्क्वायर फोर इंटू टू एट, और ये हो जाएगा थ्री बाय फोर। ठीक है, मैं ऊपर सिंप्लीफाई कर रहा हूँ इसको यहाँ पे, तो माइनस वन बाय फाइव बत्तीस पैंतीस thirty five by four, five से सेवन माइनस सेवन बाय फोर, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे मैच कर जाएगा फर्स्ट ए, आपका आंसर आ जाएगा। ओके, समझ में आ गया, सिंपल सा था, कुछ नहीं करना था, बस ध्यान रखना इस टाइप के क्वेश्चन में अगर ऐसा कुछ इक्वेशन गिवन है और आपसे एफ ऑफ टू पूछा या आपसे एफ ऑफ एक्स निकालना है, तो यहाँ एफ ऑफ एक्स है, यहाँ पे f of one by x है, यहाँ पे अगर कुछ और होता तो हम एक्स को उसी से रिप्लेस करते, दो इक्वेशन बनाते और दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके हम f of x f of जो भी निकालना निकाल सकते हैं। ठीक है, तो इस कॉन्सेप्ट को यूज़ करना और ध्यान में रखना क्योंकि ये इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आता है और आ सकता है। क्वेश्चन नंबर 15 पे आते हैं। 15 में क्या है, फंक्शन गिवन है, आर से आर डिफाइन किया गया है, ठीक है, और जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स वो two x plus modulus of x है। तो हमसे ये पूछा गया है कि अगर उसमें x को रिप्लेस किया जाए टू ऑफ एक्स से, एक बार x को रिप्लेस किया जाए माइनस एक्स से और एक बार x को रिप्लेस किया जाए minus of f of x से, तो हमारा वैल्यू क्या होगा। बस तो सिंपल सी बात है, बस x की वैल्यू चेंज करते जाओ और देखो फंक्शन क्या बन रहा है। तो पहले तो फंक्शन क्या है हमारे पास 15, क्वेश्चन नंबर 15 कर रहे हैं, twice of x, question number 15, चलो लिख ही लो 15, क्वेश्चन नंबर 15। तो फंक्शन हमारे पास है two x plus modulus of x, तो एफ ऑफ टू एक्स क्या होगा, तो two into two x plus modulus of two x. F of minus x क्या होगा, two into minus x plus modulus of minus x, and यहाँ पे माइनस एफ ऑफ एक्स है, ठीक है, यहाँ पे माइनस एफ ऑफ एक्स है, तो f of two x, f of minus of x minus f of x, तो बस इन तीनों को यहाँ पे पुट करेंगे तो ये आपका आ जाएगा देखो एफ ऑफ टू एक्स मतलब twice of two x plus modulus of two x plus f of minus of x, तो ये हो जाएगा twice of minus x plus minus minus f of x, तो ये हो जाएगा minus two x minus mod of x. तो mod of mod of minus x लिखो या मॉड ऑफ एक्स लिखो, एक ही बात है। यहाँ पे एक्स को टू पुट करोगे तो भी बाहर टू आएगा, माइनस टू पुट करोगे तो भी टू आएगा। तो कहने का मतलब ये है कि आपका जो ये है दोनों टर्म एग्जैक्टली प्लस माइनस का सेम है, मतलब आप इस नेगेटिव को निकाल के यहाँ पे मल्टीप्लाई मत कर सक कर देना, ठीक है, ध्यान रखना। तो माइनस एक्स का मॉडुलस और modulus of x same result ही देगा, एक्स कुछ भी पुट करो आप। तो कहने का मतलब है इस माइनस को आप बाहर निकाल के प्लस में मल्टीप्लाई मत करना, ओके, ये ध्यान रखना। अब ये क्या है आपका फोर एक्स, ये minus two x minus two x, तो ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा आपका, बचेगा क्या modulus of two x. Modulus of two x में टू को आप बाहर निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, तो two of modulus of x बचेगा, क्योंकि ये टू पॉजिटिव है, पॉजिटिव नंबर बाहर आ सकता है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। क्लियर है? चलो तो आज वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे, ठीक है। अगेन नेक्स्ट पार्ट में हम लोग सिक्सटीन से कंटिन्यू करेंगे। देखो रीज़न ये है कि क्वेश्चन हर चार पांच क्वेश्चन के बाद कॉन्सेप्ट चेंज हो रहा है, ठीक है। तो आप ये समझ लो कि हम कॉन्सेप्ट चेंज होते ही क्वेश्चन पार्ट चेंज कर रहे हैं, क्योंकि एक साथ सारा करने बैठोगे तो दिमाग आपका घूमेगा, ठीक है। फर्स्ट टाइम कर रहे हो डिफ़िकल्ट बहुत लगेगा, ठीक है। जब इसी चीज़ को रिपीट करोगे एक बार दो बार तीन बार करोगे तो आपका आप यूज टू हो जाओगे, आपके लिए बहुत सिंपल हो जाएंगी चीज़ें। टेंथ के बाद इलेवेंथ वैसे भी डिफ़िकल्ट है, और जब आप RD SHARMA के एमसीक्यूज लगा रहे हो तो लेवल आपका बहुत ऊपर जा रहा है मतलब। तो अगेन पहले आप RD SHARMA लगाने से पहले एमसीक्यू सॉरी ncert पे कमांड कर लेना, उसके बाद ही RD SHARMA को टच करना, ओके। चलो जल्दी मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।